नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। I hope कि आप लोगों ने प्रीवियस डे का वीडियो देखा होगा, मंडे के लिए मैंने दिया था, बट मैं परसों से देना चाहता था, बट थोड़ा मैं दूसरे काम में बिजी था और आज जैसे हॉलीडे था आपको सबको पता है। तो हम लोग फटाफट चलते हैं और कल के लिए कुछ लेवल्स देखेंगे और, और हम लोग प्लान कर रहे हैं कल परसों से हम लोग निफ्टी, बैंक निफ्टी और दूसरे कुछ स्टॉक्स के ऊपर भी हम लोग अभी आ, प्लान करेंगे। तो एनीवे जो भी है आप लोग सही तरीके से ट्रेड वीडियो देखिएगा, जो भी लेवल्स आपको प्रोवाइड करता हूँ वो लेवल्स के ऊपर काम करिएगा। जितने लोगों ने आज तक भरोसा करके ट्रेड किया, जितने लोगों ने आज तक भरोसा करके वीडियो देखा है, कभी वो लोगों का भरोसा नहीं टूटा है। तो गाइस फटाफट चलते हैं लेवल्स के ऊपर। जाने से पहले आप सभी को एक थोड़ा सा एक याद दिला देना चाहता हूँ, अगर पहली बार कोई मेरे चैनल पर विजिट किया है, अगर वीडियो अच्छा लगता है और अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब पहले कर लो यार। उसके बाद आप लोग लाइक अगर अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर करना, अगर अच्छा नहीं लगेगा डिसलाइक करने से अच्छा है आप बिना लाइक करके चले जाइएगा, बट पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जो भी मैं लेवल्स प्रोवाइड करता हूँ वो सारे लेवल्स अचीव करते हैं और मार्केट में वैसा मोमेंटम होता है, पहले से दिया हुआ है, पहले से हुआ है और मुझे आशा ये करता हूँ कि कल आपको देखने को मिलेगा। चलिए पहले आ, वीडियो को स्किप मत करिए, शुरू से आखिर तक देखिए। छोटा छोटा सा इन्फॉर्मेशन कभी कभी प्रोवाइड करता हूँ, छोटा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ कभी कभी बीच में, तो स्किप करने से वो इंपॉर्टेंट पॉइंट स्किप हो जाएगा, सो that आपको पता नहीं चलेगा मैंने क्या कहा था, जो कि आपके लिए अच्छा नहीं है, नुकसान का काम है। तो चलिए हम लोग फटाफट चलते हैं लेवल्स के ऊपर और पहले देखेंगे सपोर्ट रेजिस्टेंस। और सपोर्ट रेजिस्टेंस से पहले जाने से पहले मैं आपको इतना याद दिला देना चाहता हूँ, यहाँ पर देखिए एक ऐसा मोमेंटम करने के लिए एक यहाँ पर एक फाउंडेशन बना रहा है, एक स्ट्रक्चर बना रहा है। अगर चार्ट पैटर्न किसको पढ़ना आता होगा उनको पता होगा। यहाँ पर देखिए धीरे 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 करके एक स्विंग बनाने की कोशिश कर रहा है। जितने लोगों को Tata Motors पर सजेस्ट किया था आप उनको पता होगा कि मैंने क्या लेवल्स दिए थे और कैसे वो लेवल अचीव करते हैं, तो उन लोगों को पता होगा कि इन लेवल्स के ऊपर कैसे ट्रेड करना है। तो हम लोग ज़्यादा देर नहीं करेंगे, ज़्यादा फटाफट चलेंगे Tata Motors के ऊपर और सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा वो सारा चीज़ हम लोग देखेंगे। बट इतना ज़रूर याद रखिएगा, लेवल्स अगर पसंद आएंगे तो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलिए तो देखते हैं लेवल्स मैंने क्या दिए थे वो लेवल्स पहले देखेंगे। मैंने दिया था 464 के नीचे सेल करना है, 460.20 और 456.45 पैसा, 468.45 पैसा अगर उसके ऊपर चलता है 472.90 और 476। अगर किसी को याद होगा तो यहाँ पर एक छोटा सा देखिए 464.45, 464 रुपीज़ 45 पैसा का लो लगा है और 471.90 90 पैसा का, यानी कि हमने जो लेवल्स आपको दिए थे यहाँ पर एग्जैक्टली वो लेवल्स अचीव हुए हैं। 64 बताया था, 64.45 अच्छा है।
पंद्रह बीस पैसा चालीस पैसा इसको आप क्यों देख रहे हो? जो लेवल्स आपको मैं बता रहा हूँ एग्जैक्टली वो फिगर में आता है, ये सबसे बड़ी बात है। तो फटाफट चलते हैं लेवल्स देखेंगे Tata Motors के ऊपर हम लोग कल के लिए, कल कौन से लेवल पर आप ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेंगे वो देखेंगे। सपोर्ट रहेगा 468 के नीचे अगर सस्टेन करता है सेल आपको और उसके नीचे ट्रेड होता है आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 464, 460 रुपीज 45 पैसा, 456 45 पैसा। आपके सामने लेवल्स मैंने लिखा हुआ है, काइंडली आप लोग नोट करिए या फिर स्क्रीनशॉट वगैरह लेके रखिए। रेजिस्टेंस रहेगा 471.90 पैसा, जैसे ही 471.90 पैसा के ऊपर सस्टेन करेगा बाई कर सकते हो 476.25 पैसा और 481। याद रखिए अगर Tata Motors 470 के ऊपर, 470 71 के ऊपर अगर जैसे ही सस्टेन करता है, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं इसको एक यहाँ से एक मोमेंटम करना स्टार्ट करना चाहिए। 181, 481 जैसे ही क्रॉस करेगा 70, 86 के आसपास और 90 के आसपास एक लेवल है, तो इसको जाके ये हिट करेगा। तो ये चीज़ आप लोग दिमाग में रखिए, आप उसको ट्रेड करिएगा। लेवल्स दोबारा दिखा देता हूँ, आप लोग थोड़ा इसको नोट करके ट्रेड करिएगा। चलिए फटाफट चलते हैं। नेक्स्ट स्टॉक आपका रहेगा DLF। DLF के ऊपर लेवल्स डिस्कस करने से पहले आप सभी को निवेदन करना चाहता हूं, अगर किसी को पेड सर्विस की जरूरत है, पेड सर्विस में ज्वाइन करना है, आपके स्क्रीन के ऊपर देखिए एक नंबर स्क्रॉल हो रहा होगा, उस नंबर पे आप लोग व्हाट्सएप करके कांटेक्ट कर सकते हो। गाइज आपको मैं प्लान कर रहा हूं कल परसों से मैं डायरेक्टली प्राइस में आपको दिखा दूंगा, क्योंकि काफी सारे लोग कॉल करते हैं, मैसेज करते हैं, पता नहीं उन लोगों को क्या 100-200 रुपये का साइज सर्विस चाहिए। गाइस मेरे पास 100-200 रुपये का सर्विस नहीं है, क्वालिटी सर्विस देता हूँ, ठीक है। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो तो सर्विस चार्ज तगड़ा है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं है, अराउंड आपका इन्वेस्टमेंट से काफ़ी छोटा है, ठीक है। आप डेली जितना लॉस करते हो ना उतना मेरा सर्विस चार्ज है। तो आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो काइंडली कॉन्टैक्ट कीजिएगा। 100-200 रुपया, 1000-2000 रुपये का सर्विस लेने के लिए मेरे पास कॉन्टैक्ट मत करिए, मेरे पास उतना वक्त नहीं है, मैं इतना चीप क्वालिटी का सर्विस देना नहीं चाहता। तो मैं आपसे डायरेक्टली बोल रहा हूँ, डेली जितना लॉस कर रहे हो, अगर आप लोग का बिलो 10,000 है तो अराउंड आप उसके आसपास हो, बिलो 10,000 के ऊपर है तो आप लोग वो 10,000 के अराउंड मेरा सर्विस है, आप लोग मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जिनको नहीं चाहिए डायरेक्टली व्हाट्सएप नंबर को अवॉइड करिए। फ्री अगर ट्रेड करना है इन, आपको इंट्राडे में, डिस्क्रिप्शन पे फ्री टेलीग्राम का लिंक है, आप लोग चेक करके ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर फ्री में कुछ देता हूं। अगर पेड में चाहिए, अच्छा पैसा दे के अच्छा पैसा निकालना है मार्केट से, व्हाट्सएप नंबर है, कॉन्टैक्ट करके ज्वाइन कर लो।
आपका टाइम वेस्ट नहीं, आपका टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। कितना का सर्विस है, क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। सर्विस जितना अच्छा पे करोगे उतना अच्छा रिटर्न मिलेगा। आप जितना पे करोगे करीबन 4 से 5 गुना प्रॉफिट में आपको एक महीने में कमा के दूंगा। ये मेरे जुबान से मैं आपको बोल रहा हूँ। चलिए हम लोग DLF के ऊपर चलते हैं। DLF का लेवल्स क्या रहेगा वो देखेंगे। <clears throat> DLF का सपोर्ट रहेगा 368.80 पैसा। सॉरी पहले देख लेते हैं, मैंने हम, मैंने आपको क्या कहा था उस दिन। मैंने एक चीज कहा था कि यहाँ पर एक सपोर्ट है, अगर ये इसके नीचे सस्टेन करेगा तब हम लोग नीचे के लिए प्लान कर सकते हैं, बट यहाँ पर वो नहीं हुआ क्योंकि मार्केट ऊपर गया, उसके बाद मार्केट नीचे आया, तभी धीरे करके यहाँ से स्विंग बना रहा है। अगर ये स्विंग बनाने में सक्सेस हो जाता है, अगर 76 के ऊपर ये क्लोजिंग मतलब क्लोजिंग वगैरह दे देता है, तो हो सकता है आपको ये, ये जो यहाँ पर जो हाई बना के नीचे आया 400 के आसपास, तो उसको ये रीटेस्ट कर सकता है। तो हम लोग देखेंगे क्या दिए थे लेवल्स और कैसे मार्केट में वो लेवल्स के ऊपर काम हुआ नहीं हुआ। 366.30 पैसा के नीचे सेल करने के लिए सजेस्ट किया था, 363.55 पैसा, और उसके नीचे का टारगेट भी दिखा दे रहा हूँ। 369.55 पैसे के ऊपर रेजिस्टेंस, 372.85 पैसा, और यहाँ तक अगर देखा जाए मार्केट कहाँ तक गया, मार्केट करीबन 72.60 65 के आसपास अराउंड गया है। तो मैंने जो टारगेट आपको बताया था 72 के ऊपर 85 के आसपास, वो टारगेट हमारा यहाँ पर अचीव हुआ है। तो इसीलिए आपको मैं बार बार बोलता हूँ, कभी भी डाउट होता है तो आप लोग को इधर उधर मतलब दिमाग नहीं लगाना है, आपको सिर्फ लेवल्स के ऊपर फोकस रखना है, मार्केट को थोड़ा स्टडी करना है। काफ़ी सारे लोग वही गलती करते हैं, मार्केट स्टडी नहीं कर पाते हैं, जिस कारण से उन लोगों का मार्केट में लॉस होता है। चलिए फटाफट चलते हैं लेवल्स के ऊपर। DLF में क्या लेवल्स हो सकते हैं। सपोर्ट रहेगा 368.80 पैसा। जैसे ही 368.80 368.80 पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 365, 365 के नीचे थ्री सिक्सटी रुपीज एटी पैसा और 358.70 पैसा। जी हाँ, अगर नीचे आता है तो ये दो टारगेट को याद रखिए, यहाँ पर सस्टेन कर सकता है। जिस दिन ये 358.70 पैसा को तोड़ेगा तो थोड़ा 50 के आसपास या 45 के आसपास नीचे गिर सकता है। तो ध्यान रखिए ये लेवल्स आपको काफी हेल्प करेंगे काम करने के लिए। रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए, 372.60 पैसा का रेजिस्टेंस है। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करेगा बाई करिए। 375.95 पैसा, 378.95 पैसा यहां तक टारगेट रहेगा और जरूरत पड़ने पर 382 के आसपास भी टारगेट है। पहले ये रेजिस्टेंस को याद रखिए, 372.60 पैसा के ऊपर जैसे ही सस्टेन करेगा आपको बाई करने के लिए रेडी होना है। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस दे रहा हूं काइंडली आप लोग नोट करके वो लेवल्स के ऊपर काम करिए। काफी सारे लोग गलती करते हैं, पहले ही पोजीशन को होल्ड कर देते हैं, पता नहीं चलता क्या करें क्या नहीं।
तो उनसे मेरा एक ही चीज़, उनसे मेरा एक ही निवेदन है कि गाइस जब आप लोग ट्रेड करते हो, अगर आपको समझ नहीं आता तब आप लोग को कोई अगर समझाता है तो उसकी बात को रेस्पेक्ट कीजिएगा, पोजीशन को निकालने के लिए जल्दबाजी मत करिएगा, क्योंकि मार्केट वहां से रिवर्स होने की चांसेस भी होता है। तो एनीवे मैं आपको सजेस्ट, मैं आपको पर्टिकुलरली ये चीज़ के ऊपर वो चीज़ के ऊपर नहीं बताऊंगा। तो ध्यान रखिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि ये यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन है, जब तक Ashok Leyland इसके नीचे सस्टेन नहीं करेगा तब तक हम लोग उसको सेल नहीं कर सकते। देखिए यहाँ पर एक स्विंग बनाने की कोशिश ही करेगा, तो मेरे ख्याल से दिख रहा है यहाँ पे धीरे धीरे करके, डिपेंड करता है। अगर ये लेवल, लेवल के नीचे अगर ये चलता है तो मैं आपको यहाँ पर सेल करने की सजेशन दे सकता हूँ, बट ब्रेक, ब्रेकडाउन यहाँ पर होना चाहिए। ये लेवल के नीचे अगर ये स्टार्ट करता है ट्रेड होना तो मेरे ख्याल से नीचे एक बार आना चाहिए। जब तक इसके नीचे नहीं आएगा तो हो सकता है यहाँ से एक मोमेंटम आपको ऊपर की ओर देखने को मिलेगा। फटाफट देख लेते हैं Ashok Leyland के लेवल्स क्या दिए थे, सॉरी क्या होना चाहिए कल के लिए। 144.85 पैसा का सपोर्ट है, याद रखिए 144.85 पैसा के नीचे अगर ये सस्टेन होते हुए देखने को मिले सेल करिए। 143.15 पैसा, 141.70 पैसा, यहां तक टारगेट रहेगा। 144.85 पैसे के नीचे आपको सेल करना है। प्राइस आपको दिखा आपके सामने है कहां कहां तक जा सकता है, ध्यान से नोट करके ट्रेड करिए। रेजिस्टेंस रहेगा 146.30 पैसा, जैसे ही 146.30 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो 147.75 पैसा, 149, 149 के ऊपर 150 रुपीज 35 पैसा। याद रखिए 146.30 पैसा के ऊपर बाई कर सकते हो 147.75 पैसा, 149, 150 रुपीज 35 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट रहेगा। तो जो भी लेवल्स आपको देता हूँ काइंडली वो लेवल्स नोट करिए, उन लेवल्स के हिसाब से ट्रेड करिए, आप लोग को अच्छा पैसा मार्केट में जरूर बनेगा। यार काफी सारे लोग पैसा कमा के जाते हैं, आप क्यों नहीं कमाओगे? सब लोग कमाते हैं, आप ही कमा सकते हैं, बट आपको पेशेंस रखना है, डिसिप्लिन आपको रखना है, मेंटेन करके आपको ट्रेड करना है। ऐसा नहीं कि हड़बड़ होके चलो यहाँ पर ग्रीन कैंडल देखा चलो बाय मारो, यहाँ पर रेड कैंडल देखा यहाँ पर आके सेल मारो, ये नहीं होता है। मार्केट को थोड़ा समझो, इसलिए बोलता हूं कि सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर इंट्राडे में ये काम आता है। होल्ड करने के लिए आपको थोड़ा एनालिसिस थोड़ा स्ट्रॉन्ग करना है, थोड़ा फंडामेंटल वगैरह भी देखना है, बाकी सारा चीज आपको चार्ट पैटर्न को स्टडी करना भी आना चाहिए, तब जाके आप होल्ड कर सकते हो। इंट्राडे के लिए जैसे आपको लेवल्स प्राइस एक्शन वगैरह आप देखते हो उसी से आपको गुजारा हो सकता है। जितना नॉलेज मिलेगा उतना अच्छा है, बट जितना नॉलेज मिलेगा उतना कंफ्यूज हो जाओगे आप। चलिए दूसरे स्टॉक पे चलते हैं। गाइज अगर वीडियो अच्छा लगता है, लेवल्स अच्छे लगते हैं, अगर आपको मेरा बोलने का तरीका भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। अगर अच्छा नहीं लगता है तो क्या सुधार होना चाहिए मेरे बोलने में, क्या करना चाहिए, वो सारा चीज़ मुझे सजेस्ट करिए, सो that आप लोग को अच्छा लगेगा। मैं बोलूँगा तो जो भी कुछ दिखाऊंगा तो वो आपको अच्छा लगे।
चलिए ITC के ऊपर चलते हैं। ITC की लेवल्स डिस्कस करने से पहले एक चीज आपको मैं निवेदन करना चाहता हूं। यहाँ पे देखिए एक नंबर स्क्रॉल हो रहा होगा, किसी को भी अगर पेड सर्विस की जरूरत है और जो लोग अच्छा पैसा पे करके अच्छा पैसा निकालना चाहते हो, रेवेन्यू वगैरह जनरेट करना चाहते हो, क्योंकि जितना आप पे मुझे करते हो मैं उसका चार से पाँच गुना मैं आपको एक महीने के अंदर निकाल के देता हूँ, ठीक है। जितना आप मुझे पे करोगे, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के बेसिस में आपको छोटा सा सर्विस चार्ज रखा गया है। तो जितने लोग अगर अच्छा पैसा, छोटा मोटा दो तीन हज़ार पाँच छः हज़ार का पैकेज नहीं है, अराउंड दस हज़ार के बीच का पैकेज है, अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो तो नंबर उठा के डायरेक्टली ज्वाइन, डायरेक्टली कांटेक्ट करो यार, बार बार पूछ के आपका टाइम वेस्ट मत करो। और अगर किसी को फ्री सर्विस ज्वाइन करना है, Free Telegram Channel नीचे दिया गया है, वह डिस्क्रिप्शन पे चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। <clears throat> ITC को देखिए, एक बात बता देता हूँ, यहाँ से जैसे ये उठा, उठने के बाद थोड़ा नीचे आया, अगर नीचे आया अभी यहाँ से धीरे धीरे करके ऊपर ही जा रहा है, नीचे आया था बट अभी भी ये स्टील ऊपर जा रहा है। मैंने एक चीज आपको उस दिन बताया था कि ITC धीरे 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 करके ही जाएगा, बट हाँ जब ये गिरेगा तो थोड़ा तगड़ा गिर सकता है, ठीक है। तो लेवल्स के हिसाब से अगर आप काम करोगे तो यहाँ पर आपको लॉस नहीं होगा, क्लियर कट व्यू दिख रहा है। तीन सौ सोलह सत्रह तक आसपास ये गया था, जब तक इसको क्रॉस नहीं करेगा या उसके ऊपर सस्टेन नहीं करेगा तो आप बड़ा टारगेट आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो फटाफट यहाँ पर चल लेते हैं हम लोग लेवल्स के ऊपर और कल कौन से लेवल पर ट्रेड करना चाहिए आपको। ITC को सेल कर सकते हो तीन सौ बारह, थ्री वन टू के नीचे आप सेल कर सकते हो। अगर इसके नीचे सस्टेन करता है सेल करके टारगेट होना चाहिए three one zero, three zero seven fifteen पैसा। याद रखिए थ्री वन टू के नीचे आप सेल कर सकते हो, टारगेट रहेगा three one zero, three zero seven fifteen पैसा। रेजिस्टेंस रहेगा three one three ninety five पैसा। जैसे ही three one three ninety five पैसे के ऊपर सस्टेन करेगा बाई कर सकते हो। थ्री वन सिक्स सिक्सटी फाइव पैसा, three one nine eight eighty five पैसा, यहां तक आपको टारगेट रहेगा। आपके सामने सारे लेवल्स मैं दिखा दे रहा हूं। Three one nine, three one three ninety five पैसा के ऊपर बाई कर सकते हो, three one six sixty five पैसा, थ्री वन नाइन एटी फाइव पैसा, यहाँ तक टारगेट रहेगा। तो इसलिए बोलता हूँ कि जो भी लेवल्स आपको देता हूँ वो लेवल्स काइंडली नोट करके ट्रेड करिए। एक अप ट्रेंड में ये है अभी, हो सकता है अभी बीच में थोड़ा डाउन ट्रेंड में आके ये ऊपर की ओर मूव कर सकता है, बट आपको ये सडनली कभी भी हो सकता है क्योंकि ये यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बना के नीचे आया। तो मेरे ख्याल से एक बार ये उसके आसपास जाने दीजिए, उसके बाद आप लोग सेल करने की बात सोचोगे या फिर उसके ऊपर अगर सस्टेन करेगा तो थोड़ा और बाई करने की सोचोगे। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा State Bank of India. State Bank of India में क्या लेवल्स मैंने बताए थे उसको थोड़ा देख लेते हैं यहाँ पर।
एसबीआई का मैंने बताया था 529 के नीचे चले तो सेल करो, 524, 524 20 पैसा 20, और उसके नीचे शायद मैंने 513 का एक लेवल बताया था, किसी को अगर याद होगा तो एक बार याद कर लीजिए। 513 के आसपास मैंने एक टारगेट बताया था, तो जितने लोगों ने देखा होगा समझ आया होगा उन्हें। यहाँ पर देखिए 513, 514 के आसपास एक टारगेट नीचे दिखाया आपको, यानी कि हमारा जो टारगेट था वो टारगेट से ओपन हुआ 524 से ओपन होके करीबन काफ़ी अच्छा टारगेट नीचे की ओर दिया। तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, क्योंकि आ, आ, हमने ऑलरेडी 29 के नीचे ओपन हुआ तो काफ़ी सारे लोग यहाँ पर पैनिक हुआ होगा, बट 24 के नीचे जितने लोगों ने भी सेल किया होगा यहाँ पर पैसा जरूर कमाया होगा। तो यहाँ पर चलते हैं नेक्स्ट, कल तक, कल कौन से लेवल पर ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होना चाहिए। कल का रहेगा 51890 पैसा। याद रखिए अगर 51890 पैसा के नीचे सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो, सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 51385 पैसा, 50915 पैसा, यहां तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। रेजिस्टेंस रहेगा 524, 524 के ऊपर जैसे ही सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा 529, 534 65 पैसा। 51890 पैसा के नीचे सेल करना है, 524 के ऊपर बाई करना है। जो भी लेवल्स था मैंने क्लियरली बता दिया हूं। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए। एक्सपायरी भी है और आगे तो आप लोग काइंडली जो भी लेवल्स आप लेते हो सही तरीके से काम करिए, क्योंकि मार्केट थोड़ा वोलेटाइल भी रहता है बीच बीच में। और गाइस मैं आपको सजेस्ट ज़रूर करूँगा, कल के बाद शायद एक्सपायरी है तो आप लोग कुछ पोजीशन वगैरह जितने लोग मुझे सजेस्ट कर रहे थे कि होल्ड किया हुआ है सर, ये किया हुआ है ऑप्शन वगैरह में, तो आप लोग थोड़ा पोजीशन को स्क्वायर अप करके रखिए, क्योंकि एक्सपायर तक शायद वो जीरो भी हो सकता है। और उसके साथ साथ अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए। साथ ही साथ किसी को फ्री सर्विस या पेड सर्विस लेना है, मैंने पहले भी ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, स्क्रीन के ऊपर नंबर है, कांटेक्ट कर लीजिए पेड सर्विस के लिए। डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम का लिंक है, पेड फ्री सर्विस के लिए ज्वाइन कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।